एला फ्रेंट्स तो आज लोग एनिमल किंडम का दिसरा फाइलं ठेखने ही जा रहे है फाइलम टी लूप यह कम जलीज का नाम से भी जानते हैं सी वालनट और कंब जेलीज के नाम से भी जानते हैं यह जो फाइलम है टीनोफोरा यह टीसु लेबल अफ और गनाईएस होता है टीसु लेबल अफ और गनाईएसन रेडियल सिमेट्री एंड एसीलोमेट्स टीसु लेबल अफ और गनाईएसन रेडियल सिमेट्री एंड एसी इसमें जो डाइजेशन होता है वह एक्स्ट्रासेललर इंट्रासेललर दोनों होता है और यह जो एक्स्ट्रासेललर इंट्रासेललर दोनों होता है और यह जो एक्स्ट्रासेललर इंट्रासेललर दोनों होता है और यह जो एक्स्ट्रासेललर इंट्रासेललर दोनों होता है जो इसमें बायोलूमिनेंसी की प्रपर्टी होती है बायोलूमिनेंस यानि इमिट लाइट यह एक और गेनिजम है जो कि लाइट को इमिट करता है तीनोफोराफाइलम्स हो है वह लाइट को इमिट करता है और जो इसमें किवल सेक्जूल रिप्रोडॉक्शन ही होता है इसमें कि इन डाइरेक्ट डेवलमेंट होता है यानि कि इसमें भी लार्वल स्टेज आता है जितना भी मतलब यह फाइलम है हमारा जो नोन कोरेड़ेट है जितने भी नोन कोरेड़ेट है सारा का डेवलमेंट इन डाइरेक्ट ही होता है यानि सब लार्वल स्टेज बनाता है सारा में लारव लेश्टेजे बनता है तो यह टीनोफोरा भी लारवा बानाता है और इसमें सेक्जियल रिप्रोडक्शन ही केवल होता है और इसका एक्जामपल है प्लीूरो ब्रेंकिया एंड टीनोप्लेना प्लीूरो ब्रेंकिया एंड टीनोप्लेना तो इसको याद रखेंगे ट सीलो मेट्स होता है और इसमें एट एक्स्टर्नल कॉम्ब प्लेट पाई जाता है जो कि लोको मोशन में हेल्प करता है और इसमें डाइजेस्टन जो है एक्स्टासेललर इंट्रासेललर दोनों होता है और इसमें बायोलूमिनेंसी की प्रपर्टी हो जो कि इमिटलाइट करता और इसका एक्जाम्पल है प्लिूरो ब्रेंक्या है तीनो प्लेन थैंक यू फ्रेंड्स